नमस्कार विद्यार्थियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। मैं Manju Burdak आपको पढ़ा रही हूँ geography, जिसमें अपना चैप्टर चल रहा है prithavi_ki_utapati_&Vikas, कक्षा 11 एनसीईआरटी का, ठीक है, जिसमें दो हमने वीडियो इसके कर लिए हैं दो पार्ट में। थर्ड जो पार्ट है इसका और अंतिम आज है। फिर इसका जो भूवैज्ञानिक काल मापक्रम का एक जो स्केल है वो अलग से कर लेंगे हम, नेक्स्ट वीडियो में हो जाएगा। तो चलिए अपने टॉपिक पर आज हम स्टार्ट कर रहे हैं chandrma टॉपिक से। इसमें हमने जो ग्रहों की बातें कर ली सौर मंडल में, ठीक है, और सभी ग्रहों की अलग-अलग जो विशेषताएं हैं, मोस्ट मोस्ट जहां से क्वेश्चन उठने वाले हैं उसकी हमने चर्चाएं कर ली। आज हम chandrma से स्टार्ट कर रहे हैं जो कि पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है, ठीक है, एकमात्र उपग्रह है। उत्पत्ति की बात करें तो जियांट इम्पैक्ट के दौरान chandrma की उत्पत्ति हुई थी। एक बहुत ही बड़ा ये टकराव था पृथ्वी का तारों से, ठीक है, किसी अन्य तारे से पृथ्वी का एक बहुत ही बड़ा टकराव था और उस दौरान एक टुकड़ा, उस ग्रह का एक टुकड़ा अलग हो गया था जो पृथ्वी की कक्षा में घूमने लगा और उसको chandrma कहा गया, जो कि प्राकृतिक एकमात्र उपग्रह है पृथ्वी का, ठीक है। chandrma की उत्पत्ति के समय की अगर हम बात करें तो 4.44 अरब वर्ष पहले की मानी जाती है, ठीक है, याद रखना। prithavi_ki_utapati 4.6 अरब वर्ष पहले है और chandrma की उत्पत्ति 4.4 अरब वर्ष पहले है। यहां से क्वेश्चन उठता है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करें हम पृथ्वी के उद्भव की, तो देखिए प्रारंभ में पृथ्वी जो थी आप सभी जानते होंगे कि बहुत ही एक गर्म गोला था, ठीक है, धीरे धीरे ठंडी हुई है। प्रारंभ में पृथ्वी जो थी वो चट्टानी थी, गर्म थी और वीरान थी, कोई जीव जंतु पानी वायुमंडल कुछ नहीं था यहाँ। धीरे धीरे बहुत सारी घटनाएं घटी और आज जो हम देख रहे हैं वो 4.6 अरब वर्ष में घटित होने गठित होने वाली जो घटनाओं के परिणाम स्वरूप जो रिजल्ट निकला है वो है, ठीक है। तो प्रारंभ में जो पृथ्वी थी चट्टानी थी, गर्म थी, वीरान थी और यहाँ पर एक हल्का सा वायुमंडल था, किसका? हाइड्रोजन और हीलियम गैसों से बना हुआ, ठीक है, हाइड्रोजन हीलियम गैसें थी। नेक्स्ट धीरे धीरे कुछ घटनाओं के परिणाम स्वरूप, ठीक है, कुछ घटनाएं घटी यहाँ पर और पानी पानी की उपस्थिति हुई, पानी के बाद में वायुमंडल बना और एक बहुत ही सुंदर सा ग्रह है जो कि आज हम देख रहे हैं वो बन गया, ठीक है। 460 करोड़ वर्ष में जीवन का विकास जो आज हम देख रहे हैं, आज हमारी आंखों के सामने है जो जीवन, वो जीवन उसका जो समय है वो है 460 करोड़ वर्ष, ठीक है, याद रखिएगा 460 करोड़ वर्ष में आज जो जीवन हम देख रहे हैं उसका विकास काल है।
ठीक है, पृथ्वी की संरचना की अगर हम बात करें तो ये परतदार है, ये कोई एक ही संरचना में बना हुआ, एक साथ बना हुआ जो ढांचा है वो नहीं है। पृथ्वी की जो अंदर की जो संरचना है, जैसा कि हम पढ़ते हैं, पहले भी हमने एक वीडियो में किया है इसको बहुत अच्छे से, और फिर आगे भी हम इसको अलग से करेंगे। क्रोड या मेंटल और जो क्रस्ट पढ़ते हैं हम, तीनों का अलग-अलग जो संरचना है, अलग-अलग ढांचा है, अलग-अलग उसमें चट्टाने वगैरह है, वो जो है उसको परतदार बोलते हैं हम। तो पृथ्वी की जो संरचना है वो एक सी न होकर परतदार है। प्रत्येक जो मंडल है, मंडलों के रूप में जो मंडल है अलग-अलग, और उनकी विशेषताएं भी अलग-अलग है। ठीक है, अब बात करें हम अगर स्थल मंडल की, तो स्थल मंडल का जो विकास है वो पृथ्वी स्थल मंडल के विकास की बात की जाए तो पृथ्वी का निर्माण जब हो रहा था तब तापमान के कारण पदार्थ घनत्व के अंतर के कारण अलग होना स्टार्ट हो गए थे। ठीक है, जब पृथ्वी का निर्माण हो रहा था, बहुत ज्यादा तापमान यहाँ था, तो जो जिन पदार्थों का घनत्व अधिक था वो अलग हो रहे थे, क्रोड में जा रहे थे, और जो हल्के पदार्थ थे वो बाहरी छोर की ओर आ रहे थे। ठीक है, अतः जो भारी पदार्थ है, ठीक है, जो भारी पदार्थ थे जैसे कि लोहा वगैरह, ये केंद्र में चले गए, और जो हल्के पदार्थ थे वो बाहरी छोर पर आ गए। ठीक है, यह क्रिया विभेदन कहलाती है। ये जो पदार्थों का अलग होने की जो क्रिया है वो डिफरेंशिएशन कहलाती है, विभेदन कहलाती है। ठीक है, chandrma की उत्पत्ति के दौरान फिर से दूसरा विभेदन हुआ। ठीक है, ये पृथ्वी के दौरान हुआ हुआ डिफरेंशिएशन था, और अब हम बात करेंगे chandrma की उत्पत्ति के दौरान एक बार फिर से फिर से दूसरा जो डिफरेंशिएशन हुआ, दूसरा विभेदन हुआ, उस दौरान क्या हुआ, देखिए ये जो पदार्थ थे वो अलग-अलग परतों में बट गए। ठीक है, chandrma बना उस टाइम का जो दूसरा विभेदन था, उस समय जो पदार्थ थे वो अलग-अलग परतों में बट गए। जैसे जैसे बात करें हम प्रपर्टी यानी ऊपरी जो क्रस्ट है पृथ्वी का, प्रवार जो मध्य वाला मेंटल, और जो क्रोड है उसके भी दो भाग बन गए, बाह्य क्रोड और क्रोड। ठीक है, तो ये घटना घटी दूसरे विभेदन के समय। और नेक्स्ट अगर हम अब बात करेंगे हम वायुमंडल के विकास की। देखिए हम वायुमंडल, jalmandal, स्थल मंडल, ये सब का अलग-अलग चैप्टर अलग-अलग वीडियोस में करेंगे, लेकिन यहाँ हम पढ़ रहे हैं पृथ्वी का विकास कैसे हुआ, कैसे उत्पत्ति हुई, तो इसमें हम थोड़ा-थोड़ा टच कर रहे हैं इसको। ठीक है, लेकिन यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, आप अच्छे से देखिएगा, और यहाँ से ही बेस बनता है आपका geography का, तो आप ठीक से सम, समझने की कोशिश कीजिएगा।
बात करें वायुमंडल के विकास की तो सरच जो वर्तमान संरचना है, आप सभी जानते हैं कि नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का जो यहाँ महत्वपूर्ण रोल है, कितना है आप जानते होंगे, नाइट्रोजन 78 जबकि ऑक्सीजन 21 है, और इन दोनों को अगर मिला दिया जाए तो लगभग 99% के लगभग जो वायुमंडल है उसमें तो नाइट्रोजन ऑक्सीजन का ही है, ठीक है। तो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का जो वर्तमान वायुमंडल की संरचना है उसमें बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है। प्रारंभिक संरचना की अगर हम बात करें वायुमंडल की तो उस समय हाइड्रोजन और हीलियम का अधिक इंपॉर्टेंस था, ठीक है, हाइड्रोजन हीलियम ज्यादा थी। वायुमंडल के विकास की अवस्थाओं की बात करें तो जो विकास हुआ है वो तीन अवस्थाओं में हुआ है, ठीक है। कितनी अवस्थाओं में? तीन अवस्थाओं में हुआ है। फर्स्ट फर्स्ट जो अवस्था है उसकी बात करें तो आदिकालीन वायुमंडलीय गैसों का ह्रास हुआ था, उसमें जो पीछे से जो चली आ रही थी हाइड्रोजन हीलियम वगैरह, उन गैसों का ह्रास हो गया था फर्स्ट अवस्था में। सेकंड अवस्था की बात करें तो जलवाष्प ने सहयोग किया था। जैसे जैसे पृथ्वी ठंडी हुई थी बाहर से तो अंदर से जो जलवाष्प निकली, ठीक है, अंदर से पृथ्वी गर्म थी और वो जो जलवाष्प बाहर निकली उसका काफी सहयोग रहा वायुमंडल के निर्माण में। और तीसरी जो अवस्था है उसकी बात की जाए तो जल जैवमंडल के जो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया है उसने सब कुछ संशोधित कर दिया। इस प्रकार इन तीन जो अवस्थाओं के दौरान वायुमंडल का विकास हुआ। अब बात करेंगे हम थोड़ी सी jalmandal के बारे में। तो देखिए jalmandal का विकास कैसे हुआ। पृथ्वी के जब ठंडा होते समय, पृथ्वी जब ठंडा हो रही थी उस समय पृथ्वी के गर्भ से, ठीक है, पृथ्वी के अंदर से यानी गर्भ से गैसें और जलवाष्प बाहर निकला और ठंडा होने के साथ साथ संघनन शुरू हो गया। संघनन आप geography में संघनन समझते होंगे या फिर अगले हम चैप्टर्स में करेंगे संघनन अच्छे से। तो जलवाष्प बाहर निकला और ठंडा हुई पृथ्वी और संघनन की क्रिया बढ़ी, फलस्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड बना और कार्बन डाइऑक्साइड और वर्षा का पानी जब इन्होंने मतलब इतना ज्यादा इम्पोर्टेंट रोल अदा किया किसमें, तापमान को और ज्यादा गिराने में, ठीक है, पृथ्वी को और ठंडा किया किसने, कार्बन डाइऑक्साइड और वर्षा पानी ने। फलस्वरूप अधिक संघनन हुआ, वर्षा हुई और जो गर्त थे पृथ्वी पर, जो खड्डे थे पृथ्वी पर, उनमें जल इकट्ठा हो गया और महासागर बन गए, ठीक है। महासागरों की अगर उत्पत्ति के समय की बात करें तो ये करीब 400 करोड़ साल पुराने हैं, ठीक है। पृथ्वी 4.6 करोड़ साल पुरानी और महासागर 400 करोड़ साल पुराने, यानी लगभग 50 से 60 करोड़ साल पृथ्वी के बनने के बाद महासागरों की उत्पत्ति हुई थी, ठीक है।
लंबे समय तक जीवन महासागरों तक ही सीमित था। आप सभी जानते होंगे कि सबसे पहले जीवन की जो शुरुआत हुई थी वो महासागरों में तो हुई थी, जबकि अगर हम बात करें तो यहाँ बहुत ही लंबे समय तक तो जो जीवन था वो महासागरों तक ही सीमित था। ठीक है, उसके बाद में धीरे धीरे स्थल भाग पर जीवन की जो संभावनाएं हैं वो विकसित होने लगी। वायुमंडल में ऑक्सीजन की बात की जाए तो ऑक्सीजन करीब 200 करोड़ वर्ष पहले बना था। ठीक है, महासागर 400 करोड़ साल पहले और ऑक्सीजन वायुमंडल में जो ऑक्सीजन थी वो महासागरों की उत्पत्ति के 200 करोड़ साल बाद में, यानी अब से 200 करोड़ वर्ष पूर्व वायुमंडल में ऑक्सीजन बना। जीवन की उत्पत्ति की बात करें अब हम तो देखिए prithavi_ki_utapati का जो अंतिम चरण था वो था जीवन की उत्पत्ति। पृथ्वी की जो उत्पत्ति है उसमें जो अंतिम चरण यानी जीवन की उत्पत्ति। जीवन की उत्पत्ति की बात करें तो ये एक रासायनिक प्रतिक्रिया है। याद रखना, उत्पत्ति की बात की जाए तो ये एक रासायनिक प्रतिक्रिया है। क्वेश्चन यहाँ से आते हैं, देखना ध्यान से। और जीवन के चिन्हों की अगर हम बात करें तो ये अलग-अलग समय की चट्टानों से मिलते हैं हमें, अलग-अलग समय की अलग-अलग चट्टानों से प्राप्त होते हैं जीवन के चिन्ह। 300 करोड़ वर्ष पुरानी चट्टान से हमें शैवाल, जो ब्लू ग्रीन एल्गी है, जो शैवाल है उसकी जो संरचना है वो 300 करोड़ वर्ष पुरानी चट्टानों से मिली है और वहीं से स्टार्टिंग थी। बात करें हम जीवन के विकास की तो इसको 380 करोड़ वर्ष पुराना माना जाता है। इसका स्टार्टिंग जो पॉइंट है वो 380 करोड़ वर्ष पहले का है। ठीक है, तो आज हमने ये सीधा-सीधा एकदम, अ, मतलब ऊपर ऊपर से देखा है कि किस प्रकार पृथ्वी का और जो यहाँ विभिन्न जो घटनाएं घटी थी वो कैसे कैसे घटी और आज जो जीवन है वो कितने कितने विभिन्न जो कितने कितने प्रकार के कैसी कैसी घटनाएं और कितने चरणों में कैसे कैसे जो हुआ है वो हमने देखा है, देखा है। अगले जो वीडियो में हम देखेंगे भूवैज्ञानिक काल मापक्रम जो एक स्केल है उसको देख लेंगे, कैसे कैसे जीवन की किस काल में उत्पत्ति, कौन सा जीवन, अ, की कितनी प्रोग्रेस हुई, ये सब देखेंगे हम। और आज इतना ही, कल फिर मिलेंगे एक नई उमंग नए जोश के साथ। जय हिंद, जय भारत।